नमस्ति दोस्तो मैं हुदिप्ति और स्वागट है आपका आपके चानल सोल समझ कर दें दोस्तो एक इलेक्ट्रिक केटल बहुत से लोगों के लिए मस्ट है अप्लाइंस है उनके किचन के लिए चाहे पुर्चाई के लिए गर्मा गर्म पानी को या टू मिलिट्स के कपा नुडल्स के लिए बिना कोई ताम जांगे ये आपको होट बॉइलिंग वाटर देता है और हाँ इसमें एक और इंप्रेस्टिंग फीचर है और वो है और टो शट आउफ फीचर चलिए लज़र टालते हैं ऐसे ही तुप्स मार्केट में मिलने वाले टॉप फाइल बैस इलेक्ट्रिक केटल एक ऐसा हाउज होड अप्लायंस है जो आपके वोकलोड को कम तो करता ही है साथ ही साथ आपके किचन में भी चार चान लगा देता है आप इसका उप्योग मुख्य रूप से पानी उबालने के लिए टी कॉफी या इंस्टेंट सूप बनाने के लिए भी कर सकते हैं यह आपका काम आसान हर उस जगा करता है जहां आपको बॉइलिंग पानी की जरुर इलेक्ट्रिक केटल बहुत ही कम मात्रा में एनरजी कंज्यूम करता है अगर आप इसे गैस के साथ कंपेर करें तो इलेक्ट्रिक केटल भी आपको सेम अमाउंट में पानी गरम करके देगा लेकिन कम समय में एक सामान या केटली को आपको गैस पे रखके जलाना होता है ले सिंगल बटन के होने से आपका बहुत सा काम आसान करता है आइडिली देखा जाए तो आप एक लीटर के इलेक्ट्रिक केटल से तीन बड़े कब गरम पानी चाय या कॉफी बना सकते हैं इसका सरल नियम यह है कि जितना हाई केटल का वाटेज होगा उतनी ही जल्दी हीटिंग होगी और पानी बॉइल होगा फर्स करो कि 1500 वाट रेटिंग वाला एक एलेक्ट्रिक केटल एक लीटर पानी को पांच मिनिट से भी कम टाइम में उबाल सकता है आप दूद को इलेक्ट्रिक केटल में बॉइल नहीं कर सकते हैं जब तक कंपनी यह अश्योर नहीं करती है कि यह दूद भी बॉइल कर सकता है इलेक्ट्रिक केटल की सबसे अच्छी बात यह है कि आपके सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए और इसका वाटर लेविल इंडिकेटर आपको अपनी जरुरत के अनुसार पानी डालने की अनुमती देता है आखरी और सबसे जरूरी बात यह है कि इलेक्ट्रिक केटल शद प्रतीशत एकदम सेफ है अगर आप इसे स्टोफ टॉप केटल से कंपेर करें तो क्योंकि इलेक्ट्रिक केटल के इस्तमाल करते वक्त आप ना ही आपका प्रयोप करते हैं या फिर उसके सामने खड़े होते हो जो भी माटीरियल इलेक्ट जाता है इन दोनों को equal parts में डाल दे और कुछ घंटों के लिए इस solution को kettle में ही रहने दे और फिर एक घंटे बाद उस solution को boil करे Lastly solution को kettle से फेक कर lemon juice से अच्छी तरह से धोए चलिए अब बारी आती है Top 5 Best Electric kettle की इनके जो prices दिये गए हैं वो सिर्फ इसी वक्त के लिए है हो सकता है आगे जाकर इनके prices कम या ज्यादा हो जाए Number 5 पर है Prestige Electric Kettle ये एक 1.5 लीटर और 1500 वाट का इलेक्रिक केटल है ये Automatic Cut-Off Function 360 Degree Survival Base और Single Touch Lid Locking के साथ आता है इसका Body Stainless Steel का बना हुआ है अगर इसके Performance की बात करे तो ये काफी अच्छा है पानी जल्दी गरम करता है और Value for Money भी है अगर इसके कौन की बात करे तो इस kettle का lid इससे Attached है तो धोते वक्त थोड़ी मुश्किले हो सकती है इसका Cord भी छोटा है साथ ही इसका Outer Part Steel का है तो ये काफी गरम रहता है इस kettle को बच्चों से दूर रखे जब आप इसे Use कर रहे हो तो इसके Price की बात करें तो ये आता है रुपीज 829 में और आपको इसके साथ एक साल की वारेंटी भी मिलती है नमबर 4 पे है Pigeon Amaze Plus इस 1.5 लीटर का Electric Kettle आता है 1500 Wattage के साथ इसमें 360 डिग्री Survival Base और Automatic Cut-Off Function दिया गया है इस kettle को आसानी से इसके Survival Base से उठा कर आराम से अपने Sink तक ले जा सकते हैं और आप पानी भी भर सकते हैं इसके पावर कॉट से कोई तरह की परिशानी नहीं होती है अगर इसके Performance की बात करें तो ये काफी अच्छा है और बस 5-6 मिनिट में आपको ये देर लीटर पानी बॉइल करके देगा क्योंकि इस केटल की बाहरी बॉड़ी भी स्टील की है तो ज़रा ध्यान दे क्योंकि वो ज्यादा गरम हो सकता है अगर इसके कॉट की बात करें तो इसकी बिल्ड कॉलिटी एवरेज है और इसका कॉट भी थोड़ा छोटा है लेकिन Amazon पे सबसे ज्यादा बिकने वाला केटल है इसके प्राइस की बात करें तो ये आपको 529 में मिल जाएगा और साथ में एक साल की वारेंटी भी मिलती है नमबर 3 पर है Kent Electric Glass Kettle Kent का ये Electric Kettle आता है 1.8 लीटर के कैपासिटी के साथ और पावर है 2000 वाट का जो काफी अच्छा परफॉर्मिंस देता है ये आता है 360 डिग्री रोटेशन बेस के साथ और इसमें ब्लू LED लाइट लामिनेशन और आटो शट ओफ फीचर भी है इसकी बोडी को डिजाइन किया गया है बोरो सिलिकेट ग्लास बोडी से ये ग्लास केटल स्ट्रॉंग है और आसानी से नहीं तुटेगा इसमें कोई भी तरीके का खरोज भी नहीं लग सकता है इसके कौन की बात करे तो एक किलो के ग्लास केटल के लिए ये काफी भारी है इसको धोते वक आपको सामधानी बरतनी होगी इसकी प्राइज है रुपीज 1,039 और ये एक साल के वारंटी के साथ आता है नमबर दो पे है इनालजा इलेक्ट्रिक केटल इनालजा का ये 1.5 लीटल का इलेक्ट्रिक केटल आता है 1350 वाट के साथ ये 360 डिगरी कौडलेस बेस के साथ आता है इस इलेक्ट्रिक केटल का कौडलेंद छोटा है लेकिन बाकी केटल के तुलना में लंबा है ये एक value for money product है और इसकी performance भी काफी बढ़िया है ये kettle आपको मिल जाएगा सिर्फ रुपीज 712 में और इसके साथ एक साल की warranty भी मिलती है इसका एक con ये है कि इसके बाहर का हिस्सा गरम होता है तो थोड़ा सावधान रहे नमबर एक पर है Hevels Aqua Plus ये 1.2 लीटर का electric kettle 1500 watts के साथ आता है इसका stainless steel का interior body काफी अच्छा है जिसकी वज़े से इसमें बनाया हुआ कोई भी चीज ज्यादा समय तक गरम रहता है और इस kettle का बाहरी हिस्सा गरम नहीं होता है तो आप इसको आराम से handle कर सकते हैं ये आता है auto shut off function के साथ इसकी design काफी काबिलेत तारीफ है इस kettle का मूँ काफी बड़ा है जिससे cleaning process आप के लिए काफी आसान हो जाती है इसका कॉट छोटा तो है ही लेकिन ये बहुत ही अच्छा product है जिसकी price है Rs.1349 और warranty भी इसकी 2 साल की है तो दोस्तो पानी गरम करने का काम आप यास या cooktop पे भी कर सकते हैं लेकिन electric kettle आपका काम आसान बनाता है और आपको बस कुछी seconds या minute में hot boiling water देता है आपको हमारे दिये गए options में से कौन सा electric kettle पसंद आया अमें नीचे comment box ने ज़रूर बता है अगर आपको electric kettle को लेकर कोई नी प्राह या सवाल हो तो आपने comment करें अगर आपको हमारे चैनल पर नए हो तो हमें subscribe करें जो भी खरीदें सोच समझ कर खरीदें करेंगे एंगे जो आपको लेकर को एंगे लुटेंच को एंगे लुटेंट को एंगे लुटेंज अगाओ लेगे हैं